Hello dear students, Pankaj education point में आपका स्वागत है। आज मैं Class 12 के English Prose का next chapter The Home Coming को पढ़ाऊंगा। The Home Coming के लेखक Rabindra Nath Tagore जी हैं। सबसे पहले हम लेखक के बारे में जान लेते हैं। Rabindranath Tagore was born in Kolkata on May 6, 1861. Rabindranath Tagore ji का जन्म 6 मई 1861 को कोलकाता में हुआ था। He was a world famous poet, philosopher and dramatist. वह एक विश्व प्रसिद्ध कवि, दार्शनिक और नाटककार थे। He was called Gurudev. उनको गुरुदेव भी कहा जाता था। He left no aspect of literature untouched and got equal success in all. उन्होंने साहित्य का कोई भी पक्ष अछूता नहीं छोड़ा और सभी में उन्होंने समान सफलता अर्जित की। He won the Nobel Prize for his famous book the Gitanjali in 1913. उन्होंने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक गीतांजलि के लिए 1913 में नोबेल प्राइज को प्राप्त किया। He was the first Asian who got the Nobel Nobel Prize. मतलब वह एशिया के ऐसे प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने सबसे पहले नोबेल प्राइज को प्राप्त किया। He compose the national anthem of India and Bangladesh. उन्होंने भारत और बांग्लादेश देशों के राष्ट्रगान को रचा। मतलब भारत में उन्होंने जनगण मन अधिनायक जय हे को रचा और बांग्लादेश का जो राष्ट्रगान है ओमार सोनार बंगला, उसका भी रचना उन्होंने की। तो आइए इस लेसन के बारे में जानते हैं। यह कहानी एक 14 वर्ष के लड़के की है जिसे यह लगता है कि उसकी माँ उसको बिल्कुल भी प्यार नहीं करती है। वह अपनी माँ और घर से कहीं दूर जाना चाहता है। एक दिन वह अपने मामा के साथ कलकत्ता चला जाता है, जहां उसको अपनी मामी का व्यवहार अच्छा नहीं लगता है। कुछ दिन बाद उसे अपनी माँ की याद आने लगती है। उसके हृदय में माँ का प्यार उमड़ पड़ता है और उसे अपनी माँ की कमी महसूस होने लगती है। वह अपनी माँ के पास जाना चाहता है। इस प्रकार इस लेसन में एक 14 वर्ष के लड़के की भावनाओं को बहुत ही अच्छे ढंग से अभिव्यक्त किया गया है। तो आइए लेसन को पढ़ते हैं। Phatik Chakraborty was ring leader among the boys of the village. यहाँ पर जो वर्ड लिखा हुआ है रिंग लीडर, तो रिंग लीडर को हम लीडर कह सकते हैं, मुखिया कह सकते हैं, सरदार कह सकते हैं। फाटिक चक्रवर्ती अपने गांव के लड़कों का मुखिया था, मतलब सरदार था। मतलब क्या है कि गांव में कुछ लड़कों का ग्रुप बना हुआ था और उस ग्रुप का जो सबसे मुख्य लड़का था वो था Phatik Chakraborty. A new mischief got into his head. Mischief का मतलब शरारत है। उसके मस्तिष्क में एक नई शरारत सूझी। There was a heavy log lying on the mud flat of the river waiting to be shaped into A mast for a boat. There was a heavy log. Log का मतलब होता है लकड़ी का गट्ठा कह सकते हैं, लकड़ी का कुंदा कह सकते हैं। Lying on the mud flat of the river. तो एक लकड़ी का बहुत भारी, बहुत बड़ा लकड़ी का कुंदा नदी पर कीचड़ में पड़ा हुआ था, जो ऐसा लगता था कि उसको एक नाव का मस्तूक बनाने के लिए उसे वहां पर छोड़ा गया था। यहाँ पर मास्ट का मतलब मस्तूल से है और बोट मतलब नाव होती है। He decided that they should all work together to shift the log by main force from its place and roll it away. He decided, उसने फैसला किया कि वह सब लोग एक साथ बल लगा के, फोर्स लगा के इसको अपने स्थान से लुढ़का देंगे। The owner of the log would be angry and surprised. The owner of the log, तो लकड़ी का जो कुंदा था उसका जो मालिक था वो क्या होगा, एंग्री होगा, क्रोधित होगा और इस बात से वो आश्चर्यचकित होगा कि यहाँ पर पड़ा था वहां कैसे चला गया। And they would all enjoy the fun, और वो सब क्या करेंगे, इसका मजा उठाएंगे। Everyone seconded the proposal. अब यहाँ पर देखिए सेकेंडेड, सेकेंडेड का मतलब होता है समर्थन करना और प्रपोजल का मतलब होता है प्रस्ताव। मतलब सभी ने उसके प्रस्ताव का समर्थन किया, मतलब जितने भी ग्रुप में लड़के थे सबने उसमें हाँ भर दी। And it was carried unanimously, मतलब यूनिनिमसली मतलब होता है सर्वसम्मत से, और सर्वसम्मत से फैसला स्वीकार कर लिया गया। But just as the fun was about to begin, लेकिन जैसे ही यह आनंद शुरू ही होने वाला था, जैसे यह मजाक शुरू ही होने वाला था, Makhan Phatik's younger brother sauntered up sauntered up and sat down on the log in front of them all without a word. मतलब जैसे ही यह मजाक शुरू हुई होने वाला था, फाटिक का जो छोटा भाई था माखन, वो टहलता हुआ आया। यहाँ पर जो वर्ड लिखा है सॉन्टर्ड, इसका मतलब होता है टहलता हुआ, टहलता हुआ आया और बिना एक शब्द बोले उन सबके सामने उस लकड़ी के कुंदे पर बैठ गया। The boys were puzzled for a moment. तो वो जो लड़के थे वो कुछ क्षण के लिए बिल्कुल चकरा से गए, मतलब वो बिल्कुल पजल हो गए। He was pushed rather timidly by one of the boys and told to get up, but he remained quite unconcerned. अब वो जो लड़के वहां पर थे उनमें से एक ने डरते हुए उसको थोड़ा सा धक्का दिया और उससे कहा और उसे उठ जाने के लिए कहा, लेकिन ही रिमेन्ड क्वाइट अनकंसर्न, लेकिन उसके ऊपर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ा। वो जैसे बैठा था माखन वैसे ही बैठा रहा। He appeared like a young philosopher meditating on the futility of games. वह ऐसा प्रतीत होता था जैसे कोई युवा दार्शनिक हो और वो क्या कर रहा हो, ध्यान लगाए बैठा हो। मेडिटेटिंग मतलब ध्यान लगा के बैठना। On the futility of games, और फ्यूटिलिटी मतलब होता है आ, मतलब बेकार कह सकते हैं, व्यर्थता या निर, निरर्थक। तो क्या है, ऐसे यंग फिलासफर की तरह ध्यान लगा के बैठा था, जैसे कि वो उन खेलों की निरर्थकता को के बारे में सोच रहा हो, वो खेलों की अनुपयोगिता के बारे में सोच रहा हो। फटिक वाज फ्यूरियस, फ्यूरियस मतलब होता है क्रोधित होना, एंग्री। फटिक क्रोधित था। Makhan, he cried, if you don't get down this minute I will thrash you. Thrash मतलब होता है पीटना, मतलब उसने क्रोध से चिल्ला करके कहा, माखन यदि तुम अभी के अभी यहाँ से नहीं उठते हो तो मैं तुम्हारी पिटाई करूँगा। Makhan only moved to a more comfortable position. Makhan ने क्या किया, वो और भी आराम से वहाँ पर बैठ गया, मतलब वो उठा नहीं, और भी आराम से बैठ गया। Now if Phatik was to keep his regal dignity before the public. अब यहाँ पर देखिए, रीगल, जो रीगल होता है तो रीगल का मतलब होता है शाही और डिग्निटी मतलब होता है सम्मान, बिफोर द पब्लिक, पब्लिक मतलब जनता। तो यहाँ पर वो ये कह रहा है कि यदि उसको पब्लिक के सामने, पब्लिक मतलब अपने ग्रुप के लड़कों के सामने अपने शाही, अ, रेस्पेक्ट को अगर बनाए रखना था, it was clear to are to carry out his threat, तो उसे अपनी धमकी को पूरा करना था। मतलब ये कि वो अपने ग्रुप का लीडर था और उसने पहले अपने भाई से कह दिया था कि अगर तुम अभी के अभी यहीं से नहीं उठ-, उठोगे तो मैं तुम्हारी पिटाई करूँगा। अब क्या है, अगर उसे अपना सम्मान बनाए रखना था तो उसने जो कहा था उसको वो पूरा करना चाहिए। But his courage failed him at the crisis. अब यहाँ पर जो वर्ड लिखा है क्राइसिस, क्राइसिस का मतलब होता है संकट की घड़ी में, लेकिन इस संकट की घड़ी में उसका जो साहस था वो उसने उसका साथ छोड़ दिया, मतलब वो असफल हो गया। हिज फर्टाइल ब्रेन, अब यहाँ फर्टाइल, फर्टाइल का मतलब होता है, वैसे फर्टाइल का मतलब उपजाऊ होता है, लेकिन यहाँ पर उसके ब्रेन को कहा गया फर्टाइल, मतलब उसके मस्तिष्क को फर्टाइल कहा गया, मतलब उसके कह सकते हैं कि उसके तुरंत सूझबूझ आ जाती थी। However rapidly seize upon a new manoeuvre which could discomfit his brother. अब यहाँ पर देखिए मैन्यूवर, मैन्यूवर मतलब कह सकते हैं ट्रिक, ट्रिक मतलब चाल कह सकते हैं, पैतरा कह सकते हैं। Which would discomfit his brother, और डिस्कम्फिट मतलब होता है पराजित करना, निराश करना, आघात पहुंचाना। तो यहाँ पर मतलब यह है कि उसके माइंड में तुरंत एक नई चाल आ गई, जिससे क्या कि उसके भाई को थोड़ा, अ, निराशा पहुँचते, उसके वो अपने भाई को पराजित भी कर देता। And afford his followers and added amusement, और अपने जो, अ, ग्रुप के फॉलोअर्स थे, उसके जो मित्र थे, उसके लिए थोड़ा उनको थोड़ा वो आनंद भी देता।
He gave the word of command to roll the log and Makhan over together. मतलब उसने अपने साथियों को उस कुंदे को लुढ़काने का आदेश दे दिया। एंड माखन ओवर टुगेदर मतलब माखन के साथ, कि माखन बैठा है तो बैठने दो, लुढ़का दो इस कुंदे को। माखन हर्ड द ऑर्डर, माखन ने यह आदेश सुना। And made it a point of honour to stick on, लेकिन अपने आत्मसम्मान के लिए, अपने ऑनर के लिए वो उसी पर बैठा रहा। But he overlooked the fact, लेकिन उसने जो तथ्य वो आगे नहीं समझ पाया, उसने आगे जो होने वाला था उसको उसने ओवरलुक्ड कर दिया, उसकी अवहेलना कर दी। मतलब वो अच्छी तरीके से जानता था कि अगर मैं बैठा रहा तो ये मैं भी गिर जाऊंगा, लेकिन उसने इस फैक्ट को अनदेखा कर दिया। Like who attempt earthly fame in other matters that there was peril in it. यहाँ पर जो वर्ड लिखा है पेरिल, पेरिल का मतलब होता है जोखिम, जोखिम कह सकते हैं या खतरा कह सकते हैं। मतलब वो बैठा रहा बिल्कुल ऐसे लोगों की तरह जो लोग सांसारिक प्रसिद्धि को प्राप्त करने में लगे रहते हैं और यह जानते हुए भी कि उसमें कोई ना कोई खतरा है, कोई ना कोई जोखिम है। मतलब ये कहा गया है कि उसने उस तथ्य की इस तरह से अवहेलना कर दी जैसे कि कुछ लोग आर्थिक मतलब सांसारिक प्रसिद्धि को प्राप्त करने में लगे होते हैं जबकि उस राह में खतरा ही खतरा होता है। The boys began to heave at the log with all their might, और जो लड़के थे उन्होंने एक साथ उस लकड़ी के कुंदे पे जोर लगाना शुरू कर दिया। कॉलिंग आउट, या कहते हुए वन टू थ्री गो, मतलब उन्होंने एक साथ जोर लगाना शुरू किया, एक दो तीन चलो। मतलब इस तरह से जैसे कहते हैं ना जोर लगा के हाई सा, इस तरीके से वन टू थ्री कह के उन्होंने उस पर धक्का दे दिया। एट द वर्ड गो, और जैसे उन्होंने कहा गो, द लॉग बेंट, वो लकड़ी का कुंदा लुढ़कने लगा। And with it went Makhan's philosophy, glory and all, और उस लकड़ी के कुंदे के साथ साथ माखन का दर्शन, माखन की भव्यता और माखन का सब कुछ लुढ़कने लगा। All the other boys shouted themselves hoarse with delight. यहाँ पर जो होर्स है, होर्स मतलब होता है कर्कश हंसी कह सकते हैं, मतलब जोर जोर से चिल्लाने लगे, हंसने लगे। All the boys other shouted themselves hoarse with delight, मतलब जितने भी लड़के थे वो सब थोड़ा आनंद से हंसने लगे, जोर जोर चिल्लाने लगे। But Phatik was a little frightened. Frightened मतलब होता है डरना, डरा हुआ, लेकिन जो फाटिक था वो थोड़ा सा डरा हुआ था। He knew what was coming, क्योंकि वह जानता था अब क्या होने वाला है। And sure enough Makhan rose from mother earth blind as fate and screaming like the furies. Screaming का मतलब यहाँ पर है चिल्लाते हुए। माखन जमीन से क्रोधित होकर के चिल्लाते हुए उठा। जब वो उठा तो ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल वो अंधा हो गया, उसे कुछ नहीं दिखाई दे रहा था। ही रश्ड एट फाटिक, वह फाटिक की तरफ दौड़ा। एंड स्क्रेच्ड हिज फेस, और उसके फेस को नोच लिया, उसके चेहरे को नोच लिया। स्क्रेच मतलब होता है नोचना। And beat him and kicked him, और उसको मारने लगा, उसको उसे लात भी मारने लगा। And then went crying home, और तब वह चिल्लाता हुआ घर चला गया। The first act of the drama was over. अब इस ड्रामा का जो पहला दृश्य था, जो पहला सीन था, वो समाप्त होता है। आगे देखते हैं। Phatik wiped his face, Phatik ने अपने चेहरे को पोंछा। And sat down on the edge of a sunken barge on the river bank. यहाँ पर देखिए, एज मतलब किनारा होता है, संकन मतलब धसी हुई, बार्ज मतलब नाव। मतलब फाटिक ने अपने चेहरे को पोंछा और नदी के किनारे मिट्टी में धसी हुई नाव के किनारे पर वो बैठ गया। And began to chew a piece of grass, chew मतलब चबाना होता है, और एक घास के टुकड़े को चबाने लगा। A boat came up to the landing, एक नाव नदी के किनारे पर आकर के रुकी। And a middle aged man with grey hair and dark moustache, और एक अधेड़ उम्र का व्यक्ति जिसके, अ, बाल ग्रे हो गए थे, मतलब आधे काले आधे सफ़ेद थे, और काली मूछों वाला व्यक्ति स्टेप्ड ऑन the शोर, वो नदी के किनारे आया। He saw the boy sitting there doing nothing, उसने लड़के को वहां पर कुछ ना करते हुए देखा। And asked him where the Chakravartis lived, मतलब जब उसने देखा कि एक लड़का वहां पर बैठा है, बेकार बैठा, वो कुछ नहीं कर रहा है, तो उसने उस लड़के से पूछा कि चक्रवर्ती लोग कहाँ रहते हैं। Phatik went on chewing the grass, Phatik घास को चबाता रहा। एंड सेड, और कहा, over there, over there, over there, वहां। But it was quite impossible to tell where he pointed, लेकिन ये बता पाना बिल्कुल असंभव था कि उसने किस तरफ इशारा किया था। मतलब वो मुंह में घास को चबाता रहा और उसने थोड़ा ऐसे कह दिया वहां, ये बिल्कुल समझ पाना असंभव था कि उसने किस तरफ इशारा किया था। The stranger asked him again, अजनबी ने उससे फिर से पूछा। He swung his legs to and fro on the side of the barge. यहाँ पर जो वर्ड लिखा है टू एंड फ्रो, तो टू एंड फ्रो का मतलब होता है हेयर एंड there, मतलब वह नाव पर बैठा हुआ अपने पैरों को हिलाता रहा। एंड सेड, और कहा, गो एंड फाइंड आउट, जाओ जाकर के खोजो। And continue to chew the grass as before, और पहले की तरह वो घास को चबाता रहा। But now a servant came down from the house, लेकिन अब एक नौकर घर से आया। एंड टोल्ड फाटिक, और उसने फाटिक से कहा, his mother wanted him, कि उसकी माँ ने उसको बुलाया है। Phatik refuse to move, Phatik ने जाने से इनकार कर दिया, जाने से मना कर दिया। But the servant was the master on this occasion, लेकिन इस समय वो जो नौकर था वो नौकर नहीं था, वो मालिक था। ही टुक फाटिक अप रफली, उसने बहुत बेढंगे तरीके से, मतलब रफली बहुत ही बेढंगे तरीके से फटिक को उठा लिया एंड कैरिड हिम, और उसको ले जाने लगा। Kicking and struggling in impotent rage. Kicking मतलब लात मारना, स्ट्रगलिंग मतलब इधर उधर झगड़ा करना, इम्पोटेंट, इम्पोटेंट रेज, रेज मतलब क्रोध, इम्पोटेंट मतलब शक्तिहीन। और बेचारा जो फटिक था उसके शरीर में इतनी ताकत तो थी नहीं कि वो अपने आप को नौकर से छुड़ा पाता। वो क्रोध से सिर्फ इधर उधर हाथ पैर चलाता रहा, झटपटाता रहा और जो नौकर था उसको उठा करके ले गया। अब इसके आगे की कहानी हम अगले पार्ट में देखेंगे। Thank you.